हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले t20blast के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है ससेक्स और gloucestershire इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच आज रात को 11 बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है काउंटी ग्राउंड ब्रिस्टल। तो दोस्तों gloucestershire का ऑलरेडी एक मैच हो चुका है जो I think परसों हुआ था, और ये ससेक्स का फर्स्ट मैच है। ऑब्वियसली ससेक्स की प्लेइंग 11 बैटिंग ऑर्डर बहुत मैटर करेगी, प्लस रिसेंट फॉर्म, मतलब पिछले 10 दिनों में, पिछले 10 दिनों में किसने कि-, किस तरीके से परफॉर्म किया है टी ट्वेंटी क्रिकेट में, सब कुछ बताने वाला हूँ। प्लस gloucestershire का जरूर एक मैच हो चुका है, बट उस मैच में उनके जो बेस्ट प्लेयर्स हैं ना उन्होंने परफॉर्म नहीं किया था और इसी वजह से उनका सिलेक्शन इस मैच में बहुत कम है। यहीं पे आपका मैच बन सकता है। विथ स्टैट्स मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है। आगे बढ़ने से पहले सिंपली करना क्या है, Telegram Channel से जुड़ना है। अगर आप लोग अब तक हमारे Telegram Channel से ज्वाइन नहीं हुए हो, किस तरीके से ज्वाइन होना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आपको फर्स्ट कमेंट मिल जाएगी। ज्वाइन जरूर होना, because जो भी Final Updates बनते हैं आपको Telegram Channel पे ही मिलेंगे, ज्वाइन जरूर हो जाना। पिच रिपोर्ट दोस्तों, अगर यहाँ पे ब्रिस्टल की अगर बात करें, देखो फर्स्ट मैच है तो पिच फ्रेश होगी, न्यूट्रल होनी चाहिए मेरे हिसाब से। बट ना यहाँ पे लास्ट ईयर स्पिनर्स ने अच्छा किया था। यहाँ पे स्पिनर्स 3 विकेट्स 4 विकेट्स बल्क में विकेट्स निकाल रहे थे, एक मैच में 10 विकेट्स भी निकाले थे। और एक gloucestershire का होम ग्राउंड है, तो लगभग gloucestershire ही यहाँ पे मैचेस खेलती है और इनके जो स्पिनर्स है वो मेन है, मतलब इनका जो, अ, स्ट्रेंथ है वो स्पिनर्स है और इनके स्पिनर्स यहाँ पे अच्छा करते हैं। मैंने ऑब्जर्व किया कि जो भी टीम टॉस जीत रही थी पिछले साल वो बैटिंग करने का डिसीजन ले रही थी। तो अगर कोई टीम, अ, टी ट्वेंटी क्रिकेट में बैटिंग करने का डिसीजन ले, इसका मतलब ये है कि सेकंड इनिंग में पिच थोड़ी सी ख़राब होती है, मतलब ड्राई हो सकती है इसी वजह से। Because, और अगर फ्लैट पिच है तो टीम टॉस जीतने के बाद बॉलिंग का ही डिसीजन लेती है, because flat pitches पे चेस हो जाता है। अभी यहाँ पे क्या होगा हमें पता चलेगा टॉस के टाइम पे। एवरेज स्कोर मेरे हिसाब से 160 टू 180 के बीच में होना चाहिए, 160 के नीचे भी जा सकता है अगर बहुत अच्छी बॉलिंग होती है। बाकी एवरेज स्कोर 160 टू 80 के बीच में मेरे हिसाब से होना चाहिए। बात करते हैं दोस्तों gloucestershire की। इनका पिछला सीजन देखो, ये क्वार्टर फाइनल सॉरी सेमीफाइनल में, अ, क्वालिफाई हुए थे, सेमीफाइनल में वो लोग हार गए थे। पिछले सीजन में टोटल 12 मैचेस खेले थे, जिसमें से 8 मैचेस उन्होंने जीते थे, 3 मैचेस ये लोग हारे थे और एक ही एक मैच इनका not result रहा था। तो पिछला सीजन इनके लिए बहुत अच्छा रहा था, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों प्रोबेबल प्लेइंग 11। तो लास्ट मैच में ये प्लेइंग 11 रही थी और बेंच पे ये 3 प्लेयर्स रहे थे। सब प्लेयर्स के बारे में हम लोग अच्छे से बात करने वाले हैं, जो लास्ट मैच में जिन्होंने अच्छा नहीं किया उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक बड़ा नाम देखिएगा आपको, ग्लेन फिलिप्स, न्यूजीलैंड से बिलोंग करते हैं, आप लोगों ने अच्छे से देखा है, सीपीएल में आप लोगों ने देखा है, न्यूजीलैंड के लिए इंटरनेशनल खेलते अभी और नेशनल, अ, कॉन्टैक्ट भी इनको मिल चुका है। बात करते हैं दोस्तों स्टैट्स की, तो दो प्लेयर्स देखो, माइल्स, अ, हैमंड और क्रिस डेंट, दोनों ने पिछले मैच में बिल्कुल अच्छा नहीं किया था। क्रिस डेंट 20 पे गए थे और माइल्स हैमंड ने 6 पे गए थे, बट मैं इनके स्टैट्स आपको दिखाने वाला हूँ, इंप्रेस हो जाओगे बढ़िया प्लेयर से। उसके बाद इयान कॉकबेन, ये भी जल्दी आउट हो गए थे, 16 ही रन बनाए थे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर इस टीम के, ठीक है। ग्लेन फिलिप्स ने 44 की बढ़िया पारी खेली थी, इनका फॉर्म बहुत अच्छा रहा है पिछले कुछ समय से, जरूर ट्राई करोगे। जैक टेलर इस टीम के कैप्टन है जिन्होंने 25 की पारी खेली थी पिछले मैच में, 14 गेंदों में थोड़ी बहुत बॉलिंग करते हैं जरूरत पड़ने पे। रैन हाइगिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, because ये आपको बॉलिंग देगा, आपको 100% बैटिंग देगा।
और हो सकता है कि रैन हाइगिंग्स के ऊपर आपको प्रमोट होते हुए भी दिख जाए। पिछले मैच में 22 की पारी खेली थी 16 गेंदों में। बेनी होवेल की बात करें, इन्होंने थर्टी रन बनाए थे पिछले मैच में फिफ्टीन गेंदों में। ये भी एक अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग आपको दोनों देते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। ग्राम वेन ब्यूरन ये भी एक अच्छे बैट्समैन है, प्लस ये बॉलिंग भी कर लेते हैं। पिछले मैच में पंद्रह बनाए थे पाँच गेंदों में, प्लस ये आपको left arm orthodox spin bowling भी देंगे। तो यहाँ पे स्पिनर्स कितने हो गए, रैन हाइगिंग स्पिनर है और ग्रेम वेन ब्यूरन भी स्पिनर है और जैक टेलर जरूरत पड़ने पर थोड़ी स्पिन बॉलिंग कर लेते हैं। ग्लेन फिलिप्स भी न्यूजीलैंड में बॉलिंग करते हैं, ठीक है। तो अगर इनको जरूरत पड़े तो इनको बॉलिंग दी जाती है। बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे अगर देखोगे तीन इंपॉर्टेंट बॉलर, टॉम स्मिथ ये भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और डेविड पेन और जॉश शो ये left arm fast medium और right arm fast medium bowling करेंगे। पिछले मैच की बॉलिंग ग्रेम वेन ब्यूरन सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी थी, अठारह रन दिए थे और आपको यही होता हुआ दिखेगा, पूरे चार ओवर डालेंगे ऐसा नहीं, अगर स्पिनर्स के लिए बहुत हेल्प है तो ब्यूरन आपको पूरे चार ओवर डालते हुए दिखेंगे। डेविड पेन देखो इनको पिछले मैच में 43 रन पड़े थे, कोई विकेट नहीं था। अपना इनका सिलेक्शन बहुत कम हो जाएगा, कोई भी इनके तरफ देखने नहीं वाला। मैं आपको इनके स्टैट्स दिखाने वाला हूँ, फिर उसके बाद डिसाइड करना लेना है या नहीं लेना है। बात करते हैं जॉश शो, पिछले मैच में दो ओवर दो ओवर में बारह पंद्रह रन देके दो विकेट लिया था, इसी वजह से इनका सिलेक्शन आए हैं, ठीक है। टॉम स्मिथ एक विकेट इनको भी मिल गया था, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से अच्छे स्पिनर है। रैन हाइगिंग्स को दो विकेट्स मिले थे, विकेट टेकर हमेशा इस ग्राउंड पे विकेट्स निकालते हैं। बेनी होवेल को भी तीन विकेट्स मिली थी, अच्छी बॉलिंग बेनी होवेल ने भी करी थी। अब दोस्तों बात करते हैं रिसेंट स्टैट्स, मतलब पिछले दो तीन मतलब मतलब पिछले दस दिनों में इन्होंने जो टी ट्वेंटी क्रिकेट खेला है उसके बारे में बात करें थी तो माइल्स हैमोन ने एक फोर्टी थ्री और एक पंद्रह की पारी खेली थी। क्रिस डेन देखो नाइन्टी थ्री की एक पारी और ट्वेंटी एट की एक पारी, पिछले मैच में रन नहीं आए थे बट ये प्लेयर बहुत बढ़िया है। इयान कॉकबेन 28, 7 और 4 रन, तो उतने रन नहीं बने हैं बट ये प्लेयर भी बढ़िया है। Glenn Phillips 21 run, 50 run और zero run. Jack Taylor seven run और तीन रन सिर्फ रिसेंटली। रैन हाइगिंग्स को दो विकेट्स मिली बट रन नहीं बने थे। बेनी होवेल की बात करें देखो zero wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket, जो पिछले चार प्रैक्टिस मैच में इन्होंने एक भी विकेट नहीं निकाला था बट पिछले टी ट्वेंटी ब्लास्ट के मैच में इन्होंने तीन विकेट्स निकाले थे, ठीक है। उसके बाद ग्रेम वेन ब्यूरन है, देख सकते हो 46 रन एक विकेट, 15 रन एक विकेट, 69 रन एक विकेट, 15 रन जीरो विकेट। इसी वजह से बोला ये अच्छी बैटिंग प्लस अच्छी बॉलिंग आपको देते हैं। टॉम स्मिथ की बात करें, इनको देखोगे zero wicket, zero wicket, two wicket, left arm orthodox. और डेविड पेन पिछले दो मैचेस में चार विकेट से इनका सिलेक्शन बहुत कम है, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अभी भी और स्टैट्स में इनके दिखाने वाला हूँ। बेंच पे है मैट टेलर जिनको एक विकेट, दो विकेट और जीरो विकेट मिले पिछले तीन मैचेस में। George Scott thirty three run, one wicket, one wicket, zero wicket. George Hankins open करते कभी कभी 62 रन, 18 रन और 14 रन बनाए थे पिछले चार मैचेस में, ठीक है। अब दोस्तों मैं इनके पिछले सीजन के स्टैट्स दिखाऊंगा, आप देख सकते हो। मोस्ट रन कॉकबेन ने बनाए थे 11 मैचेस में ऑलमोस्ट 400 रन, एक ही रन कम पड़ गया था, 44 का एवरेज था, 89 का हाईएस्ट स्कोर था। समझ सकते हो वन डाउन बैटिंग को आएंगे, पिछले मैच में रन थे, रन नहीं थे, इनका सिलेक्शन कम रहेगा। सी डेंट 11 मैचेस में 371 इन्होंने भी बनाए थे, 33 के एवरेज से 87 इनका हाईएस्ट स्कोर है, इनका सिलेक्शन अच्छा खासा है, ठीक है। उसका बाद यम हैमोंड है, 10 मैच में 210 रन इन्होंने भी बनाए थे, 49 का हाईएस्ट स्कोर था। रैन हाइगिंग्स 11 मैचेस में 200 रन।
जे टेलर ग्यारह मैचेस में 130 रन, बेनी होवेल पाँच मैचेस में 96 बनाए थे जिसमें 49 इनका हाईएस्ट स्कोर था। ब्यूरन ने 11 मैचेस में 79 बनाए थे, 53 इनका हाईएस्ट स्कोर था। अब बात है बॉलिंग पे, डेविड पेन देखो जिसका सिलेक्शन बहुत कम है, पिछले साल सबसे ज़्यादा विकेट्स थे अपने टीम के लिए, 11 मैचेस में 16 विकेट्स थे। और I think T twenty blast में भी हाईएस्ट विकेट टेकर में टॉप टू में टॉप थ्री में इनका नाम था। रैन हाइगिंग्स ग्यारह मैचेस में सोलह विकेट्स, टॉम स्मिथ ग्यारह मैचेस में फोर्टीन विकेट्स, ब्यूरन ग्यारह मैचेस में twelve wickets, यम टेलर सेवन मैचेस में eight wickets, Benny Howell five matches में सेवन विकेट्स और John Snow Josh Shaw I think, ठीक है मैंने जॉन स्नो गलती से बोल दिया, अगर आपको पता होगा, जॉश शॉ तीन मैच में एक ही विकेट निकाला था, प्लस ना इन्होंने तीन मैच में सिर्फ पाँच ओवर बॉलिंग करी थी। इनका सिलेक्शन अच्छा खासा है, सबसे ज़्यादा है, मतलब डेविड पेन से भी इनका सिलेक्शन ज़्यादा है, बट ये ज़्यादा बॉलिंग नहीं करते। जरूर पिछले मैच में दो ओवर डाले थे, बट उससे पहले तीन मैचेस में सिर्फ पाँच ओवर बॉलिंग इन्होंने करी हुई थी। दोस्तों इस टीम का अगर देखोगे ना तो लगभग ब्यूरन तक सब बैटिंग कर लेते हैं, ये तीनों को अगर छोड़ दो ना तो ब्यूरन तक सब अच्छी बैटिंग करते हैं, ऐसा नहीं टाइम पास बैटिंग करने वाले प्लेयर है, ठीक ठाक बैटिंग कर लेते हैं। तो अगर इनका टॉप ऑर्डर फेल भी हो जाए तो इनके मिडल ऑर्डर बैट्समैन अच्छा रन बनाते हुए दिख सकते हैं, इनके पास ऑलराउंडर्स बहुत सारे हैं। दोस्तों अब बात करते हैं ससेक्स की, तो इनका भी पिछला सीजन ठीक रहा था, ये भी क्वार्टर फाइनल तक गए थे, क्वार्टर फाइनल में ये हार गए थे, ठीक है। लास्ट सीजन देखो ग्यारह मैचेस खेले थे, छः मैचेस विन किए थे, फोर मैचेस लॉस किए थे और एक मैच इनका नॉट रिजल्ट रहा था। और दोस्तों कुछ इस तरीके से इनकी प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन है, बड़े बड़े प्लेयर्स आपको इस टीम में देखने को मिलेंगे। फिलिप साल्ट अच्छे से जानते हो, बिग बैश लीग खेलते हैं। ल्यूक राइट बहुत पुराने प्लेयर से आईपीएल में खेल चुके हैं, बहुत ही बहुत ही ज़्यादा लीग्स इन्होंने खेली है। ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलियन प्लेयर बहुत अच्छे से जानते हो, आईपीएल में खेल चुके हैं आरसीबी के लिए। डेलरे रॉलिंस ये इंपॉर्टेंट, ये बरमूडा से बिलोंग करते हैं, ठीक है। उसके बाद आते हैं रवि बोपारा, बहुत अच्छे से जानते हो। डेविड विजे पाकिस्तान सुपर लीग में खेलते हैं, ठीक है। एरन थॉमसन वगैरह तो नहीं जानते हो। जॉर्ज, यहाँ पे क्रिस जॉर्डन ऑब्वियसली जानते हो क्रिस जॉर्डन को। और टाइमल मिल्स आप जानते होंगे, एक साल बहुत फेमस हुए थे टी ट्वेंटी क्रिकेट में और आरसीबी ने इनको बहुत ज़्यादा प्राइस में लिया था, बट टोटली पूरे सीजन में फ्लॉप रहे थे। उसके बाद कभी भी आईपीएल में दिखे नहीं है, बट अच्छे बॉलर है, ठीक है। और बेंच पे आपको तीन प्लेयर्स दिखेंगे। अब इनके बारे में बात करते हैं, ठीक है। इन फोर्टीन प्लेयर्स के अलावा किसी और की तरफ देखना भी नहीं है। इनके अगर आप देखिए देखो हर प्लेयर के मैंने पिछले पाँच मैचेस के स्टैट्स और उनके ओवरऑल स्टैट्स लिखे हुए हैं। ओवरऑल स्टैट से ज़्यादा पिछले पाँच मैचेस के स्टैट पे फोकस कर सकते हो। फिलिप साल्ट ने पिछले ही मैच में 86 के पारी खेली है, जो इनके प्रैक्टिस मैचेस होते हैं वहाँ पे। प्रैक्टिस मैचेस मतलब अच्छे क्वालिटी के मैचेस होते हैं, ठीक है। Luke Wright 87, 37, 22 run, overall stats तो ज़बरदस्त देखने की जरूरत नहीं। और ल्यूक राइट बॉलिंग भी कर लेते हैं, बट रिसेंटली बॉलिंग करना बंद कर दिया है। ट्रेविस हेड ने एक ही मैच खेला था जहाँ पे इन्होंने ट्वेंटी रन बनाए थे। देखो प्लस इन्होंने जो काउंटी क्रिकेट खेला है ना अभी, वहाँ पे बिल्कुल नहीं रन बने, मतलब बिल्कुल भी नहीं। काउंटी में इनका हाईएस्ट स्कोर ट्वेंटी था, काउंटी में चार मैचेस खेले, हाईएस्ट स्कोर ट्वेंटी था और पिछले टी ट्वेंटी मैच में ट्वेंटी रन बने थे, तो इनके बैट से रन बने नहीं है। बट यार इंपॉर्टेंट प्लेयर है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में बंदा अच्छा करता है, ट्राई जरूर करोगे और ज़रूरत पड़ने पर बॉलिंग करते हैं।
डेलरे रॉलिंस, ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया डिफरेंशियल प्लेयर का काम करने वाला है। इसके पिछले पाँच मैचेस देखो, चार से पाँच मैचेस एक wicket, thirty four run two wicket, five run one wicket, twenty four run zero wicket. ये बॉलिंग देगा आपको दो से तीन ओवर, और अगर स्पिनर्स को बहुत हेल्प है तो पूरे चार ओवर डाल जाएगा, ठीक है। प्लस ये आपको नंबर पाँच नंबर छः पे बैटिंग देगा, नंबर चार पे भी प्रमोट किया जा सकता है। तो अच्छा प्लेयर है, बरमुडा से बिलोंग करता है। फोर्टी थ्री मैचेस में देखो आठ सौ से ज़्यादा रन है और फिर पंद्रह विकेट भी इनके नाम पे है। रवि बोपारा की बात करें तो पिछले पाँच मैचेस देखो fifty eight run, twenty one run, four wicket, thirty four run एक विकेट, सेवन रन एक विकेट, सिक्सटीन रन एक विकेट। तो अच्छी बॉलिंग करी हुई है और टी ट्वेंटी के ओवरऑल स्टैट्स तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हो। David Wiese thirty one run one wicket, fifty eight run one wicket, seventy eight run two wicket, twenty three run two wicket और सेवन रन। तो रन भी बने हैं, प्लस इन्होंने विकेट्स भी निकाली है पिछले पाँच मैचेस में। एरन थॉमसन की बात करें तो देख सकते हैं इनके ओवरऑल स्टैट थर्टी टू मैचेस में तीन सौ रन है और दस सॉरी ट्वेंटी फोर विकेट्स इनके नाम पे है। जॉर्ज गार्टन बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर आपके साबित हो सकते हैं, thirty run one wicket, twenty one run one wicket और जीरो विकेट उन्होंने पिछले कुछ मैचेस में निकाले, अच्छे बॉलर है। क्रिस जॉर्डन ऑब्वियसली बहुत अच्छे से जानते हो, one wicket one wicket one wicket, two wicket, three wicket, तो हर मैच में विकेट्स इन्होंने निकाले हैं। Will beer की बात करें, right arm leg break spinner है, पिछले चार मैचेस में इनके नाम पे चार विकेट से। टाइमल मिल्स इनको मिली है सात विकेट्स पिछले पांच मैचेस में, बहुत बहुत अच्छी बॉलिंग करी थी, इनकी बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है। बेंच पे जो ओली कार्टर है सिक्सटीन रन और twenty seven run, Henry क्रोपोंग क्रोपोंगबे सॉरी इन्होंने अब तक कोई भी टी ट्वेंटी मैच नहीं खेला है, क्रोकोम्बे, ठीक है, नाइन मैच में दस विकेट्स। और आर के लेनाम है जिन्होंने तीन मैचेस में पाँच विकेट्स निकाले हैं। लास्ट सीजन के स्टैट्स देख सकते हो दोस्तों, मोस्ट रन ल्यूक राइट सबसे ज़्यादा रन बनाए थे पिछले सीजन में ग्यारह मैचेस में चार सौ ग्यारह रन। डेविड विजेट दस मैचेस में two eighty one run, Philip Salt आठ मैचेस में दो सौ ग्यारह रन, डेनरेल लॉरेंस रॉलिंस सॉरी ग्यारह मैचेस में दो सौ आठ रन, रवि बोपारा ग्यारह मैचेस में सिर्फ एक सौ बाईस रन आए थे पिछले सीजन में, ओनली ट्वेंटी फोर हाईएस्ट स्कोर था इनका। गार्टन ग्यारह मैचेस में एक सौ एक रन और थॉमसन फोर मैचेस में seventy three run forty seven highest score. Most wicket देखो गार्टन को मिली थी ग्यारह मैचेस में फोर्टीन विकेट्स, इनका सिलेक्शन की भी ना के बराबर है, ठीक है। टाइमल मिल्स नाइन मैच में ग्यारह विकेट्स, डी रॉलिंस ग्यारह मैच में आठ विकेट्स, डब्ल्यू बियर सात मैच में चार विकेट्स, क्रिस जॉर्डन दो ही मैचेस खेले थे जहाँ पे दो विकेट्स थी। डेविड विजे दस मैचेस में खेले थे, सात मैचेस में बॉलिंग करी थी, सिर्फ ग्यारह ओवर बॉलिंग करी थी पिछले सीजन में और एक ही विकेट निकाला था। रवि बोपारा देखो ग्यारह मैचेस में खेले थे, सिर्फ पाँच मैचेस में बॉलिंग करी थी, सिर्फ ग्यारह ओवर बॉलिंग करी थी और कोई भी विकेट नहीं था। तो ना David Wiese Ravi Bopara hundred percent bowling करेंगे कहना मुश्किल है, कर सकते हैं दो से तीन ओवर डाल सकते हैं। डेविड विजे में भी ज़्यादा बॉलिंग करे compare to Ravi Bopara, but इनके बॉलिंग के कोई गारंटी नहीं है। दोस्तों ये मैच स्मॉल लीग से ज़्यादा बेटर ग्रैंड लीग का है। जब मैं आपको बताऊंगा आप समझ जाओगे कि ये मैच कितना बढ़िया है ग्रैंड लीग के लिए। खेलना जरूर, ग्रैंड लीग खेलना जरूर, इसी वजह से मैं वीडियो बना रहा हूँ। स्मॉल लीग भी खेलोगे बट ग्रैंड लीग पे मेनली फोकस करना। अब चलते विकेट कीपर सेक्शन में। ग्लेन फिलिप्स देखो सारी पब्लिक ग्लेन फिलिप्स को लेके आएगी because पिछले मैच में रन बने हैं तो पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं और अब लोग इनको जानते हैं, क्रेडिट्स भी हाई है। बट फिलिप साल्ट ये ओपन करते हैं, पिछले मैच में 86 रन की पारी खेल के आए, बहुत क्रिकेट खेला है, बिग बैश लीग में क्रिकेट खेलते, इंटरनेशनल लेवल पे क्रिकेट खेलते, लीग्स में खेलते, इनको ट्राई जरूर करना। ग्रैंड लीग में आपके मस्ट कैप्टन ये होने चाहिए, इनका सिलेक्शन बहुत कम है। बाकी ब्राउन नहीं खेलेंगे, ब्रेसे नहीं खेलेंगे, Less is not available और is not available, Carter available है बट मेरे हिसाब से खेलेंगे नहीं। तो यहाँ पे स्मॉल लीग के लिए अभी के लिए ग्लेन फिलिप्स को ही लेते हैं, फिलिप्स साइड बन गए आपकी ग्रैंड लीग के कैप्टन, ठीक है। चलते बैटिंग सेक्शन में, Travis Head, Luke Wright, C Dent, ठीक है, तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों को हम लोग हमारी टीम में रख लेते हैं। यहाँ पे ना क्रेडिट के इशू आने वाले हैं तो आपको क्रेडिट्स मैनेज करने पड़ेंगे। ट्रेविस हेड मैंने बोला इनका फॉर्म उतना अच्छा चल नहीं रहा है तो ग्रैंड लीग में इनको ड्रॉप करना है, ठीक है। और मतलब सब टीम में मत करना, कुछ टीम्स में ट्राई भी करना, कैप्टन भी ट्राई करना, ठीक है। Luke Wright is in good form, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन करोगे। सी डेंट पिछले मैच में रन नहीं आए थे बट इंपॉर्टेंट प्लेयर मैंने आपको इनके स्टैट्स दिखाए थे, मस्ट पिक है। उसके बाद आपको डिफरेंशियल प्लेयर में दिखाता हूँ कोकबेन, मैंने इनके स्टैट्स दिखाए पिछले सीजन के, हाईएस्ट रन गेटर रहे थे, फोर थ्री थर्टी नाइन रन थे, फोर्टी फोर के एवरेज से, हाईएस्ट स्कोर एटी सेवन करीबन कुछ था। बढ़िया प्लेयर है, ये आपके ग्रैंड लीग के कैप्टन होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे क्रेडिट्स का प्रॉब्लम है, इसी वजह से दिक्कत होने वाली है, बाकी इनको ट्राई जरूर करना। एम हेमोन जो ओपन करते हैं इनको भी ग्रैंड लीग में रोटेट करना, because ये ओपन करते हैं फोर्टी फोर्टी फाइव रन की पारी खेल गए तो बहुत अच्छा काम करके देंगे। जी वैन ब्यूरन जो बैटिंग सेक्शन में, बट ये बंदा बॉलिंग भी करता है, बैटिंग बहुत नीचे करेगा, लगभग नंबर सात पे बैटिंग को आएगा, बट हाँ बॉलिंग कर लेता है और स्पिनर को हेल्प मिला तो और भी इंपॉर्टेंट बन जाएगा, इसको ग्रैंड लीग में रोटेट करना है, ठीक है। बाकी एरन थॉमसन को एक हाथ दो टीम में ट्राई कर सकते हो। जॉर्ज हैंकिंग्स को मुझे नहीं लगता ये टीम खिलाएगी, बाकी ये दोनों तो अवेलेबल है ही नहीं, ठीक है। स्टियन वेंजिल बढ़िया बढ़िया प्लेयर है बट not available, इनकी तरफ देखना नहीं है। अभी यहाँ पे किस तरीके से रोटेट करोगे, देखो ट्रेविस हेड का उतना अच्छा फॉर्म नहीं तो ट्रेविस हेड को ड्रॉप करके कोकबेन ले सकते हो, फिर यहाँ पे ब्यूरन ले सकते हो या फिर हेमंड ले सकते हो। इस तरीके से आप लोग तीन चार Teams बना सकते हो। अभी के लिए स्मॉल लीग में ट्रेविस हेड हम लोग ड्रॉप करने वाले ट्रेविस हेड को आगे जाके कैसे ड्रॉप करना मैं आपको बताऊंगा। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, बेनी होवेल, are Higgins, David Wiese, मेरे हिसाब से तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों आपको बॉलिंग देंगे, तीनों आपको बैटिंग देंगे। हाइगिंग्स के मैं आपको स्टैट्स, हाइगिंग्स के मैंने आपको स्टैट्स दिखाए पिछले सीजन के, बढ़िया स्टैट्स थे। बेनी होवल जरूर पिछले चार पाँच मैचेस में विकेट नहीं थे, बट पिछले मैच में ती-, तीन विकेट निकाल के आए हुए हैं, प्लस तीस रन भी बनाए थे, तो इंपॉर्टेंट है। डेविस देखो ये दोनों आपको पूरे चार ओवर दे सकते हैं, डेविड विजी की कोई गारंटी नहीं कि आपको ये चार ओवर दे, हो सकता है दो ही ओवर बॉलिंग करे, हो सकता है कि जीरो ओवर बॉलिंग करे, इनका कुछ बोल नहीं सकते, ठीक है। क्योंकि अगर स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल गया ना तो विजय के ओवर्स कट जाएंगे, फिर इनके जो मेन स्पिनर्स है वो ज़्यादा ओवर्स डाल जाएंगे। हाँ बट विजय आपको बैटिंग भी दे देते, तो इनको मैं लेके चलूँगा, इनका फॉर्म अच्छा है। अब बात आती है रवि बोपारा की। यहाँ पे ना दोस्त है क्रेडिट के इश्यूज़, मुझे ना ड्रॉप करने का मन है, मुझे रवि बोपारा और ट्रेविस हेड इन दोनों में से किसी एक को ड्रॉप करने का मैं सोच रहा हूँ। दोनों का फॉर्म उतना अच्छा नहीं, बट रवि बोपारा बॉलिंग कर जाते हैं, बैटिंग से उतना अच्छा फॉर्म नहीं है। पिछले मैच में बॉलिंग से विकेट्स निकाल के आया है, बॉलिंग मिलती है तो फिर ठीक है, अगर बॉलिंग नहीं मिली तो फिर इनको, इनको लेने का कोई मतलब नहीं बनेगा, ठीक है। टेलर है, मेरे स्मॉल लीग में ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा, नंबर चार नंबर पाँच पे आपको बैटिंग दे सकते हैं, नंबर छः पे भी आ सकते हैं और थोड़े बहुत रन दे सकते हैं, इनको ग्रैंड लीग में ट्राई करना। उसके बाद बढ़िया डिफरेंशियल पिक डी रॉलिंस, आपको बॉलिंग देंगे जरूर, तीन सौ तीन ओवर तो लगभग ये डाल देते हैं और स्पिनर को एक्स्ट्रा हेल्प मिला तो पूरे चार ओवर डाल जाएंगे, विकेट लेके जा सकते हैं, प्लस आपको रन बना के दे सकते हैं। अगर टॉप ऑर्डर फेल हुआ तो मिडल ऑर्डर में आपको ये रन बनाते हुए दिख सकते हैं, बढ़िया डिफरेंशियल प्लेयर है। बाकी यहाँ पे जॉर्ज स्कॉट अवेलेबल है बट मेरे हिसाब से खेलेंगे नहीं।
बाकी नीचे से कोई अवेलेबल नहीं है, ठीक है। चलते बॉलिंग सेक्शन में, यहाँ पे देखो पब्लिक गई है जे शॉ के साथ। मैंने आपको बताया पिछले तीन मैचेस, मतलब पिछला मैच अगर छोड़ दो, मतलब चलो ठीक है पूरे चार मैचेस कंसिडर करो, चार मैचेस में इन्होंने सिर्फ सात ओवर बॉलिंग करी है और उसमें I think तीन विकेट्स निकाली, जो पिछले मैच में इनको दो विकेट्स मिली थी। मैं इनको नहीं ले रहा हूँ, आपको लेना है बिल्कुल ले सकते हो। जोफ्रा आर्चर अवेलेबल नहीं है, लेना मत। मैं यहाँ से जाऊँगा क्रिस जॉर्डन के साथ। राशिद खान अभी अवेलेबल नहीं है, पीएसएल खत्म होने के बाद राशिद खान ससेक्स को ज्वाइन करने वाले हैं। टी स्मिथ है, टॉम स्मिथ बढ़िया बॉलर है, पिछले मैच में भी एक विकेट लिया था, मैंने इनके स्टैट्स दिखाए, बिल्कुल ले सकते हो। मैं यहाँ पे जा रहा हूँ डेविड पेन के साथ, मैंने आपको इनके स्टैट्स दिखाए, बढ़िया बॉलर है, मैं इनके साथ कंटिन्यू करना चाहता हूँ जरूर। पिछले मैच में कोई विकेट नहीं था, यही आपके लिए बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक बनेंगे। मैं इनको स्मॉल लीग में भी ले रहा हूँ। Daniel Worrall is very good bowler, obviously Big Bash League में ये एडिलेड स्ट्राइकर्स के लिए खेलते हैं। एडिलेड स्ट्राइकर्स का जो फर्स्ट मैच था पिछले सीजन में, यहाँ पे वहाँ पे इन्होंने सिक्सटी प्लस रन बनाए थे, बहुत ज़बरदस्त बैटिंग करी थी, ठीक है। तो डैनियल ओवरल को जरूर ट्राई कर सकते हो। टाइमल मिल्स के साथ मैं यहाँ पे जाऊँगा। मैं टाइमल मिल्स और जॉर्ज गार्टन दोनों में एक्चुअली कंफ्यूज हूँ, दोनों में से कोई एक लेना चाहता हूँ। George Garton is also good, Tymal Mills is also good. मैं अभी के लिए जॉर्ज गार्टन के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। मुझे क्योंकि जॉर्ज गार्टन बैटिंग भी दे देते हैं तो मैं गार्टन को प्रेफर करूँगा। माइल्स लेना है आप लोग माइल्स भी ले सकते हो, फिर तीनों ले सकते हो, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। ये आपकी मर्जी बनेगी। अभी आपके पास बचे हैं नाइन क्रेडिट्स, आप जिसे चाहो उसे ले लो। यहाँ पे है स्मिथ ले सकते हो, माइल मिल्स है, टाइमल मिल्स ले सकते हो। Ollie Robinson is not available available ये कौन से ओली रॉबिन्सन है जिन्होंने फर्स्ट टेस्ट अभी खेला था न्यूजीलैंड के सामने और इनको सस्पेंड किया गया है। इन्होंने दो कुछ दिनों का ब्रेक लिया है। ये इंटरनेशनल लेवल से सस्पेंड है, डोमेस्टिक क्रिकेट ये खेल सकते हैं, बट इन्होंने आज ही ब्रेक लिया है क्रिकेट से कुछ समय के लिए, तो दो तीन मैचेस के लिए अवेलेबल नहीं है। बीर को ले सकते हो, पिछले चार मैचेस में चार विकेट से अच्छे right arm leg break spinner है। इनके अलावा कौन अवेलेबल है, हॉकिंग हंकिंस शायद अवेलेबल नहीं है। लेमन अवेलेबल है, ट्राई कर सकते हो, अगर खेलते खेलेंगे नहीं। टेलर इज अवेलेबल है बट मेरे हिसाब से खेलेंगे नहीं। क्रोकोम्बे अवेलेबल है बट मेरे हिसाब से खेलेंगे नहीं, बाकी कोई अवेलेबल नहीं, ठीक है। अभी नाइन क्रेडिट्स आपके पास बचते, किसे लेना चाहते हो? यहाँ पे रवि बोपारा ले सकते हो बट क्रेडिट्स नहीं है। डी रॉलिंस ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपके क्रेडिट्स भी बचेंगे, क्रेडिट्स भी आपके पास है और रॉलिंस आपको मिल जाएंगे। बॉस रॉलिंस को ले सकते हो, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों दे सकता है। या फिर यहाँ पे है वैन ब्यूरन, ये भी कर सकते हो, या फिर आप लोग ओपनर फिलिप साल्ट के साथ जा सकते हो। ये आपकी चॉइस है दोस्तों, जिसे चाहो उसे ले लो। मैं और एक चीज़ सोच रहा था कि मैं यहाँ से ट्रेविस हेड को ड्रॉप करूँ और यहाँ से मैं फिलिप साल्ट को ड्रॉप करके यहाँ से मैं ले लूँ रवि बोपारा को। नाइन क्रेडिट्स मेरे पास बचेंगे तो मैं ब्यूरन या फिर मैं हेमंत के साथ कंटिन्यू कर सकता हूँ। अगर रवि बोपारा बॉलिंग करते हैं तो ये टीम अच्छा कर सकती है, बट अगर बोपारा बॉलिंग नहीं करेगा तो ये टीम वेस्ट हो सकती है। तो इसी वजह से मैं अभी के लिए बोपारा ड्रॉप कर रहा हूँ। यहाँ पे ट्रेविस हेड के साथ जाऊँगा, हेमंत को ड्रॉप करके हम लोग क्या करते हैं अभी के लिए यहाँ पे, सॉरी फिलिप साल्ट के साथ नहीं, मुझे यहाँ पे जाना चाहिए रॉलिंस के साथ। मैं जा रहा हूँ यहाँ पे डी रॉलिंस के साथ, ठीक है। हो सकता है मैं फाइनल टीम में डी रॉलिंस को ड्रॉप करके या तो टाइमल मिल्स ले लूँ या तो मैं या फिर फिलिप साल्ट ले लूँ, ये मैं चेंज कर सकता हूँ मेरे फाइनल टीम में, ठीक है। यही कुछ मेरी टीम बनती है दोस्तों अकॉर्डिंग टू प्लेइंग इलेवन। फिर हमारी फाइनल टीम चेंज जरूर होगी, वो मैं आपको Telegram Channel पे अपडेट करने वाला हूँ। याद रखना ससेक्स की बॉलिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो ससेक्स के सारे बॉलर्स लेना, ससेक्स के टॉप थ्री बैट्समैन लेना और ओपोनेंट टीम के ऑलराउंडर्स लेने की कोशिश करना। इस तरीके से आप लोग बिल्कुल टीम बना सकते हो।
अब दोस्तों बात करते हैं ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन। तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, उनको ट्राई तो करना ही है। टॉप थ्रो बैट्समैन उसको ग्लेन फिलिप्स करना है, सी डेंट करना है, उसका कोकबेन मैंने आपको बताया उसको करना है। चारों ऑलराउंडर्स को ग्रैंड लीग में कैप्टन करोगे। और बॉलिंग सेक्शन में क्रिस जॉर्डन, ठीक है, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर ट्राई कर लेना। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें, पब्लिक किसके साथ गए, हाइगिंग्स के साथ गई है, ओवेल के साथ गई है, ठीक है, या फिर ग्लेन फिलिप्स के साथ पब्लिक गई है, आप लोग बिल्कुल कर सकते हो। मैं अभी के लिए थोड़ा रिस्क लेके जा रहा हूँ, मैं यहाँ पे रिस्क की डेविड विजे को कैप्टनसी दे रहा हूँ और हाइगिंग्स को मेरी वाइस कैप्टनसी दे रहा हूँ। मैं रिवर्स कर सकता हूँ, हाइगिंग्स को कैप्टनसी देके विजे को मैं वाइस कैप्टनसी दे सकता हूँ। अगर विजे बॉलिंग करेंगे तो बहुत अच्छी बात होगी, बट अगर बॉलिंग नहीं करते तो फिर मुश्किलें हो सकती है, तो हम लोग उस सिचुएशन में रिवर्स करके चल सकते हैं। अगर आपको फिलिप्स करना है फिलिप्स कर सकते हो। मेरे तीन प्रेफरेबल है, इन तीनों में से मैं मोस्टली ट्राई करूंगा कैप्टन वाइस कैप्टनसी देने की। दोस्तों हमारी माई इलेवन सर्कल की टीम में यहाँ पे एक प्लेयर हमारा वेस्ट हो जाएगा ओलिवर, because मुझे लगता है कि यहाँ से एक, एक भी प्लेयर आपको प्लेइंग इलेवन में खेलता हुआ नहीं दिखने वाला है, because James brace available नहीं, टॉम लेस अवेलेबल नहीं, बेन ब्राउन अवेलेबल नहीं, ओली कार्टर ही बचते जो प्लेइंग इलेवन में रहेंगे नहीं। बट क्या है ना, विकेट कीपर सेक्शन में ग्लेन फिलिप्स वगैरह का नाम इन्होंने डाला नहीं है, तो एक प्लेयर वेस्ट होने वाला है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी का सजेशन मेरा वही रहेगा जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फाइनल टीम के लिए Telegram Channel से जुड़ना, वीडियो आपको Telegram Channel की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी। वीडियो को लाइक जरूर करोगे दोस्तों, ग्रैंड लीग जरूर खेलोगे, बहुत अच्छा मैच जा सकता है आपको ग्रैंड लीग के लिए। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। Thank you so much guys for watching.